आप सभी को जय हिंद। आज वोकैब क्लास नंबर सिक्स है और इस क्लास में हम लोग सभी रिश्तों यानी रिलेशंस के बारे में, relations name के बारे में पढ़ने वाले हैं। इसके पहले वाले वीडियो में पार्ट वन में कुछ रिलेशन जो हैं उन सबको कवर किया गया है, बाकी शेष जितने भी relations name है इस वीडियो में कवर किया जाएगा। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। और आपको पता ही है कि आप हमारे संस्था के छात्र हैं तो इसको अवश्य लिखिएगा और साथ में याद भी करना है, है ना। लिखना तो पड़ेगा ही आपको, क्योंकि अगले दिन इसका रिवीजन भी कराया जाएगा, यानी कल इसका रिवीजन भी कराया जाएगा, तो ध्यान से और साथ में बोलना भी है। आगे बढ़ते हैं। ये सब हमने तो कवर करा दिया, इसको लिखना नहीं आपको, आपने पहले ही अगले वीडियो में लिख चुका होगा। तो ये सब हमने कवर तो कर लिया है, अगर नहीं लिखा है तो जाके इसके फर्स्ट वाला जो वीडियो होगा उसको देखिएगा बस और लिखिएगा। आगे बढ़ते हैं। आगे हम लोग का जो होगा पार्ट नंबर टू होगा। पार्ट नंबर टू यानी पार्ट वन में जो हम लोग बेसिक रिलेशंस जितने भी होते हैं उनको सबको कवर किया गया है। आज कुछ एडवांस लेवल पे जो रिलेशंस बन सकते हैं उन सबको कवर करेंगे। आगे बढ़ते हैं। चलिए ठीक है, तो ये पहला जो हम लोग का होगा देखिएगा, पहला रिलेशन में क्या है, पहला है क्लाइंट। पढ़िएगा स्पेलिंग, स्पेलिंग और साथ में आपको बोलना भी है और साथ में हमारे साथ साथ आपको इसका प्रोनाउंस भी करना है, यानी इसका उच्चारण भी आपको करना है। देखिए पहला क्या है, क्लाइंट। अब आप देखिए क्लाइंट मतलब क्या होगा, तो क्लाइंट मीन्स क्या होगा, क्लाइंट मीन्स होता है ग्राहक या मुवक्किल। ओके, जनरली वकील इसका यूज़ करते हैं कि क्लाइंट ये हमारा क्लाइंट है, है ना। वैसे ग्राहक के लिए भी आप यूज़ कर सकते हैं कि ये मेरा ग्राहक है, यानी मेरा क्लाइंट है। ठीक है, क्लाइंट का स्पेलिंग देखिएगा C L I E N T. Client means क्या हो जाएगा, क्लाइंट मीन्स होता है मुवक्किल या ग्राहक। ठीक है, अगला है डॉटर। डॉटर मीन्स क्या होगा, पुत्री। अब डॉटर का स्पेलिंग भी ध्यान रखिएगा, D A U G H T E R, daughter, daughter means पुत्री होगा। अगला क्या है, डिसाइपल। क्या बोलेंगे, disciple. Okay, disciple, disciple means क्या होता है, शिष्य, शिष्य बोलना होगा। स्पेलिंग देखिएगा डी आई एस, क्या बोलेंगे, D I S C I P L E, disciple means शिष्य होता है। अगला क्या है, फेलो। फेलो मीन्स क्या होगा, संगी साथी कहते हैं, फेलो। ओके, तो स्पेलिंग क्या होगा, F E double L O W, fellow means संगी साथी। अगला क्या है, फो। फो मीन्स क्या होगा, शत्रु, है ना, एनिमी भी कहते हैं, एनिमी, एनिमी है ना, एनिमी भी कहते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या होगा, अभी हमने लिया है फो। फो मीन्स शत्रु, F O E, foe, foe means क्या हो जाएगा, शत्रु। अगला क्या है, ग्रैंड डॉटर। ग्रैंड डॉटर मतलब क्या है, पोती। ओके, ग्रैंड डॉटर मीन्स क्या हो जाएगा, पोती, डॉटर है तो पोती होगा। G R A N D, okay, G R A N D, उसके बाद D A U G S T E R, grand daughter.
है ना। साथ में बोलिए, चुप है सिर्फ लिखने से होगा, बोलो, चुपचाप नहीं, बोलना है, सबको बोलिए, बोलिए, सब बोलिए। इस एक बार रिवीजन हम करते हैं इसका, और एक बार रिवीजन आप लोग साथ में बोलिएगा। क्या बोलेंगे? क्लाइंट, है ना। और बोलने में दिक्कत है तो घर में जाके एक कोने में आराम से बैठ जाओ, है ना, उसके बाद बोलो, ठीक है, ओके। अगला देखिए, क्लाइंट मीन्स क्या होगा? मुवक्किल या ग्राहक। डॉटर मीन्स क्या होगा? पुत्री। डिसाइपल मीन्स क्या होगा? शिष्य। फेलो मीन्स होगा संगी साथी। फो मीन्स क्या होगा? शत्रु। ग्रैंड डॉटर मीन्स पोती। सही है, आगे बढ़िए, आगे बढ़ते हैं, बोलो चुपचाप है। अगले बोलिए ग्रैंड मदर, क्या बोलेंगे? Grand mother, grand mother, grand mother means क्या होगा? दादी। G R A N D grand, M O T H E R grand mother, okay. वैसे इसके आगे पैटर्नल जुड़ता है, पैटर्नल ग्रैंड मदर होगा तो दादी हो जाएगा। और आगे आपने लिखा होगा अगले वीडियो में कि मैटरनल ग्रैंड मदर मदर हो जाएगा तो नानी हो जाएगा। गेस्ट, गेस्ट मीन्स क्या होगा? अतिथि। गेस्ट मीन्स अतिथि। गेस्ट का स्पेलिंग बोलिएगा G U E S T, G U E S T, guest means अतिथि। अगले बोलिए हस्बैंड, क्या बोलेंगे? हस्बैंड, क्या बोलेंगे? हस्बैंड। हस्बैंड मीन्स क्या होगा? पति। स्पेलिंग बोलिएगा H U S B A N D, H U S B A N D, husband means पति होगा। मैटरनल आंट मतलब क्या होगा? मामी। देखिए माता की तरफ से रिलेशन होता है तो मैटरनल बोलते हैं, पिता के तरफ से रिलेशन होता है तो पैटर्नल बोलते हैं। मतलब माता के वजह से कोई रिलेशन बन गया, जैसे जो भी आपका मामा गांव या नाना गांव होगा वो माता जी के रिलेशन की वजह से होगा, तो उस रिलेशन में आपको बोलना होगा मैटरनल आंट, मैटरनल अंकल मामा को बोलेंगे, मैटरनल ग्रैंडफादर नाना को बोल देंगे, मैटरनल ग्रैंड मदर किसको बोल देंगे? नानी को बोल देंगे, यानी मैटरनल लगाना पड़ेगा। लेकिन पिताजी की तरफ से जो रिलेशन बनता है उसकी तरफ से होता है पैटर्नल, पैटर्नल आंट चाची, पैटर्नल अंकल चाचा, ऐसे बोलते हैं, ठीक है। इसलिए यहाँ पे क्या लगा है? मैटरनल। वैसे अगले वीडियो में मैंने बताया था आपको M A T E R N A L maternal aunt क्या हो जाएगा? मामी। मैटरनल आंट मतलब मामी। टीचर, टीचर मतलब क्या हो जाएगा? अध्यापक। T E A C H E R, T E A C H E R, teacher means अध्यापक, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, एक बार आगे बढ़ने से पहले इसका रिवीजन होगा। बोलिए बोलिए, साथ में बोलिए, बोलना है, ठीक है, बोलना है। ग्रैंड मदर क्या बोलेंगे? ग्रैंड मदर, जोर से बोलो, सुनाई नहीं दे रहा। ग्रैंड मदर चिल्लाओ, ग्रैंड मदर दादी। गेस्ट मीन्स क्या होगा? अतिथि। हस्बैंड, हस्बैंड मीन्स पति होगा। मैटरनल आंट मतलब मामी, है ना। टीचर मतलब अध्यापक होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला देखिए, अगला क्या है? मदर। मदर है ना, आगे अगले वीडियो में आपने मम्मी भी लिखा था, मम्मा भी लिखा था माँ के लिए, और मदर मीन्स भी क्या होगा? माँ। Okay, M O T H E R, mother means क्या होगा? माँ। आगे बढ़ते हैं, मास्टर। मास्टर मीन्स क्या हो जाएगा? मास्टर मीन्स क्या हो जाता है? मतलब देखिए जो उसका मालिक कह सकते हैं या स्वामी कह सकते हैं, M S T R, M A S T R, master. Master means मालिक या स्वामी भी होता है। आगे देखिए नेफ्यू, नेफ्यू मीन्स भांजा भतीजा, है ना, नेफ्यू भांजा भतीजा। आप कहेंगे भांजा भतीजा तो अलग अलग होता है भाई, एक ही कहें बोल दिया तो ये अंग्रेज है, इसको रिलेशन से कोई मतलब ना। आप तो हिंदी में बोल देंगे ना कि भांजा है अब भतीजा है, भतीजा मतलब जो भाई का लड़का होगा भतीजा भैया। और भांजा, भांजा किसको बोलते हैं हम? भांजा, भांजा हम बोल देते हैं जो बहन का लड़का होता है उसी को तो भांजा बोलेंगे। लेकिन अंग्रेजों ने सबको लपेट दिया एक ही में, सब नेफ्यू है, सब नेफ्यू है भाई, सब। स्पेलिंग क्या होगा? N E P H E W, N E P H E W, nephew means भांजा भतीजा। अब यहाँ निस, निस मीन्स क्या हो जाएगा? भत-, भांजी भतीजी, भांजी भी हो सकती है भतीजी भी हो सकती है। क्या? Niece, N I E C E, N I E C E, niece, niece means भांजी या भतीजी, है ना। अगला बोलिएगा पास्टैरिटी, क्या बोलेंगे? पास्टैरिटी मतलब वंशज। अगर वंशज आपको बताना होगा, वंशज बताने के लिए क्या बोलेंगे? पास्टैरिटी। पास्टैरिटी क्या बोलेंगे? पास्टैरिटी मतलब क्या होता है? वंशज। पास्टैरिटी मतलब वंशज। बोलिएगा P O S T E R I T Y, posterity. Posterity मतलब वंशज। आगे बोलिए रिलेटिव, रिलेटिव मतलब नाता संबंधी, है ना, नतिया गोतिया कहते हैं ना इसमें सब, तो रिलेटिव, रिलेटिव मतलब क्या हो जाएगा? नाती, नाता, नाती ना, नाता संबंधी, नाता गोता या संबंधी, इसको बोलते हैं। इसमें पब्लिक लगा देना इसे, ओके। अगला देखिए रिलेटिव का स्पेलिंग क्या होगा? R E L A T I V E, relative. Relative मतलब नाता या संबंधी। अगला बोलेगा स्टेप डॉटर, क्या है? स्टेप डॉटर। स्टेप मतलब सौतेली, डॉटर मतलब, डॉटर बोलिए, डॉटर मतलब पुत्री होता है, डॉटर मतलब पुत्री होता है। तो यहाँ पे पुत्री बनाइएगा आप लोग, ध्यान दीजिएगा। हमने क्या बोला है? Step daughter, okay. Step daughter, daughter मतलब क्या हो जाता है? तो पुत्री होता है। क्या होता है? पुत्री, स्टेप डॉटर, ठीक है। स्टेप डॉटर मतलब क्या हो जाएगा? तो स्टेप डॉटर, डॉटर मतलब तो पुत्री ही होता है। लेकिन स्टेप सिस्टर कहा जाए तो अब, स्टेप सिस्टर कहा जाए तो अब क्या होगा? तो स्टेप सिस्टर मतलब सौतेली बहन हो जाएगा, क्योंकि सिस्टर मतलब बहन, स्टेप मतलब सौतेली, तो स्टेप सिस्टर कहा जाए तो सौतेली बहन होगा, स्टेप डॉटर कहा जाए तो सौतेली पुत्री होगा, क्योंकि डॉटर मतलब क्या होता है? पुत्री। तो स्टेप डॉटर मतलब सौतेली पुत्री, स्टेप सिस्टर मतलब सौतेली बहन, सौतेली बहन। आगे बढ़िए, एक बार रिवीजन किया जाए। आगे बढ़ने से पहले इसका रिवीजन किया जाए। मदर मीन्स माँ, मास्टर मीन्स स्वामी, नेफ्यू मीन्स भतीजा भांजा, निस मीन्स क्या होता है? भांजी भतीजी, पॉस्टैरिटी मतलब क्या होता है? वंशज, पॉस्टैरिटी मीन्स वंशज, रिलेटिव मीन्स नाता संबंधी, स्टेप डॉटर, स्टेप डॉटर मतलब क्या हो जाएगा? स्टेप डॉटर मीन्स हो जाएगा डॉटर मतलब पुत्री, स्टेप मतलब सौतेली, सौतेली पुत्री, ठीक है। लेकिन स्टेप, यहाँ पे स्टेप, अब सौतेली बहन कैसे होगा, तो स्टेप सिस्टर, स्टेप सिस्टर मतलब क्या हो जाएगा, सौतेली बहन। आगे बढ़ते हैं, अब बोलेगा स्टेप मदर, क्या बोलेंगे, स्टेप मदर मतलब क्या हो जाएगा, तो स्टेप मदर मीन्स होगा सौतेली माँ। आप स्टेप डॉटर बोलेंगे तो क्या हो जाएगा, सौतेली पुत्री। आप स्टेप सिस्टर बोलेंगे तो सौतेली बहन। आप स्टेप ब्रदर बोलेंगे तो सौतेला भाई। ओके, स्टेप मदर बोल देंगे तो सौतेली माँ हो जाएगा। क्या हो जाएगा, सौतेली माँ हो जाएगा। सर्वेंट मतलब क्या होगा, नौकर। सर्वेंट मतलब क्या होगा, नौकर, ठीक है। Sister in law, sister in law आपको बताए थे कि जहाँ पे हाइफन लग जाता है वहाँ पे कहता है कि तुम इसका एग्जैक्ट हिंदी अर्थ मत निकालो, हिंदी एग्जैक्ट निकलेगा ही नहीं, आप इसका दूसरा अर्थ होता है, नहीं तो आप एग्जैक्ट हिंदी निकाल देंगे तो सिस्टर इन मतलब में, लॉ मतलब नियम, बहन में नियम, ये क्या होगा, तो गलत हो जाएगा। तो इसीलिए इसमें हाइफन लगा दिया है कि इसका कुछ और मतलब निकलता है। सिस्टर इन लॉ मतलब क्या हो जाएगा, भाभी ननद, भाभी या ननद। आगे बढ़िए, अगला क्या है, son in law. Son in law मतलब क्या होगा, दामाद या जमाता कहते हैं, जमाई कहते हैं। तो सन इन लॉ दामाद कहते हैं या जमाता जमाई, है ना। अलग अलग स्थानों का अलग अलग बोलने का रिवाज है, लेकिन कुल मिला के दामाद होगा, जमाई कहे, जमाता कहे, कुछ भी कहे, ठीक है। आगे बढ़िए, कज़न। कज़न मतलब क्या होता है, तो कज़न मतलब हो जाता है, देखिए कज़न मतलब होता है चचेरा, ममेरा, मौसेरा, है ना। अब कज़न, कज़न बोलेंगे तो क्या हो जाएगा, कज़न सिस्टर। कज़न सिस्टर मतलब क्या हो जाएगी, चचेरी बहन, कज़न। देखिए कज़न, कज़न मतलब क्या हो जाए, कज़न मतलब चचेरा, ममेरा, मौसेरा भाई, ठीक है, चचेरा, मौसेरा, मौसेरी बहन, कज़न, है ना। तो कज़न, कज़न बोल सकते हैं, कज़न बोलते हैं किसके लिए, चचेरा भाई के लिए बोलते हैं कज़न, ठीक है। आगे बढ़िए, अगला है मैटरनल ग्रैंडफादर। मैटरनल ग्रैंडफादर मतलब होता है नाना। और देखिए मैटरनल कहाँ लगा दिया है, क्योंकि माता जी की तरफ से है, माता जी की तरफ से रिलेशन बनेगा तभी तो नाना होगा, माता जी के पिताजी नाना होंगे, तो इसीलिए माता जी की तरफ से रिलेशन बना है, तो हम क्या बोलेंगे, मैटरनल ग्रैंडफादर। स्पेलिंग क्या होगा, M A T E R N A L, maternal grandfather क्या होगा, G R N D F T H E R, grandfather. Maternal grandfather मतलब क्या होगा, नाना, ठीक है। तो ये हम लोग का कवर होता है, जितने भी रिलेशन बन सकते हैं सबको हम लोग कवर किए हैं, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट किसी वोकैब के क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।